नमस्कार में कपीश, भला और आप देख रहे हैं उद्यापूर खबर जिसकी सूचना आसपास के दुकानदारों ने भक्तिदल के सदस्यों को दी जिस पर मोके पर पहुचे भक्तिदल के सदस्य दिनेश डांगी, कमल स्रीमाली, चेतन डांगी, बरत पालीवाल, सुरेश चारन, मोती ने लोगों से वार्ता कर सच और गलत को जाच कर सारवजनिक स सोचले पर लगे रामकथा के प्रचार प्रशार करते बेनर से महादेव और रामचरित मानस के फोटो को अलग कर दिया राती आयजन करताओं को समंदित कारेक्रम करने के लिए धन्यवाद देने के साथ अपील की कि हिंदू आराध्य देवों के फोटो को इस तरह से ना लगा जिससे आम हिंदू की भावनाए आहत हो आगामी आने वाले दिनों में होने वाली रामकथा के प्रचार प्रसार करते सारवजनिक सोचले पर जो लगाया गया होर्डिंग था उस से होर्डिंग से महादेव और रामचरित मानस के फोटो को निकाल कर अप्ति दल के सदस्यों अपने साथ लेकर चले गए आप यह मियां पर इसलिया है कि यह निराज वाले मुररी बपू यह मिलके एक रामकता करवा रहे हैं अच्छा काम कर रहे हैं लोगों को जागरत करना चाहिए सही बात है लेकिन आप एक रहे जितरे से इन्होंने पोल्चर लगवाए सहर में हर इन्होंने भगवाण तो लगा है, सबसा बढ़ा काम पे इन्होंने पグ nhi बात्रूम घर पे एक तरब तो यह करोडो रुपई ख़त्म करके भगवान का बदल करता परचार करें दर्मका परचार करें और दूसरी तरब नई भगवाण को बात्रूम घर टी, क्या अपमान ह आप खुछ देख लीजिए लोग के आज्टा एंदर कि अलगे देश के अंदर दुणिया पूरे हिंदुस्तान को डेख रही है आझ वाकीर में हिंदुस्तान अपनी संस्क्रिति को पाने चला है लेकिन अपने यहाँ के लोग ही क्या कर रहे हैं हमारी बाटरूम घोरों पे यहां बात्रम गोरों पर लगा के मतलब इनका कितना अफमान कर रहे हैं तो आपको आगे आना चाहिए अपनी रोजी रोटी कमाओ कुछ भी करो लेकिन इस तरह से भगवान का अफमान मत करो जहीं आपको अठाओ यहां से इसको आपनी अठाओ ने अठाओ जाके